कर दो कि नमस्कार मैं हाजी आराफा शेख भारतिय जनकार पार्टी का एक पदाधिकारी महारास्ता के मुख्यमंत्री जी एकनाश शिंदे जी महारास्ता के उपों मुख्यमंत्री हमारे नेता देविंद्र फंडिश्ची से एक बात कहने के लिए मैं देविंद्र जी आपसे पूछना चाहता हूं कि जिस तरीके से कि नितेश राने कुछ महिनों से मुस्लिम समाज के बारे में मुस्लिम अलपसंद क्यांकों के बारे में अब तो हमारे पैगंबर के बारे में जिस तरीकी से बाते करना शुरूँ दिनों पहले हुनोंने कहा नगर में कि मज्जिदों में घुस-खुस के मारें गे अब हम मज् कि इसके पीछे निदेश राने को नहीं आ रहा है कि हमारे पास जवाब नहीं है कि मैं समझ नहीं सकता हूं यह कौन से हिंदु तु बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन सा हिंदु तु समझाने की कोशिश कर रहे हैं कॉकि एभी मेरी जिधगी हिंदू के साथ में उसलन हृजारु स्राइबुट i do मैं उनकों दिवाली में जाता हूंोures में बख्रीर्ज्र निक व्यां व्या कहुंत ने अ कुछ हिंदू हैट एक्या में मुसलमान हूं और ही कहते हैं कि मस्ughिश्ष में काई क intersection経 já एंक ये कौंसा हिंदुतु है मुझे लगता है पिस को कुझाना पड़ेगा। भी बताना पड़ेगा इसको शिरीराम। का भी देजर बहने को श्रीम आपकर करें हिंदुतु समझाना पड़ेगा। माने नहीं बाला साथ ठाकरेगा हिंदु को समझाना पड़ेगा ये कौन से हिंदुतु की बाते कर रहे मस्जिद में घुसेंगे और मारेंगे कौन से वक्त में आएंगे मैं कुर्ला में रहता हूँ फजर की नमाज में आएंगे सोहर की नमाज में आएंगे आसर की नमाज में आएंगे, इशा की नमाज आएंगे, मगरीब की नमाज में तब आएंगे, हम आपका फुलों से सौगय करेगे, हम आपको बताएंगे मुसलमान क्या होता है, मुसलमानों की तर्भियत क्या होती यह कि कभी कोई मुसलमान मौलाना ने सिरी-राम के बारेrepresented लायज सीने सिता जी की उमर क्या थी औनकी शाधिय भी थी अईसा कभी किसी मुशलमान मौला नहीं का तो मैं दीख रहा है कि उन से बड़ा हमाईक था कि उनके पैजह वह टी के जबान चल रही थी छोटे ली के बच्चे आपको समझना पड़ेगा बठले डेनी आपकी बखरी इसी आवास और आप कहते हैं कि मैं हिंदू का गबर हूं आप हिंदू के गबर नहीं हिंदू के गोबर हो गोबर भग बड़ी बात है आप गूं तो हो आप गोबर नहीं गू हो जिस तरीकी की भाषा आप कर रहे हो अधर गोबर भी बने होटे तो अच्छा लगता कि कही तो कही आंगाड में लिपने के काम में आते लेकिन आप गू हो पत्थे बाप गा बच्चा केके पुकारेगा इस तरीकी की भाशा ना करो आप क्यों कर रहे हो क्या आपको मंत्री बंदा रहे हίν अग्य मं। में आपके भाप को दिली में मंद्री बनने इसलिए कर रहे हूं किती आहिले किती गहले सबको लगता हमिश पहले यह बीजी पीए साफ सबन्ना पड़ेगा आपके भूखने से इसारी चीज़े नहीं होगी हिंदुस्तान का हिंदू भी समझदार है मुसलिमान जिस तरीके समझदार है हूँ ऐसा हंदू भी समझदार है मेरे हजारों लाखों दोस्त हंदू है मुझे कभी ऐसा मैसूस नहीं का किसी हिंदू के घर जारा हूँ मैं कभी गन्पत्री पे गया तो मुझे कभी ऐसा मैस blueprint हो कि मुसल्मान एक हो गन्पत्री में क्युंँ जा रहा है aquela क्यों के हमारे ढरम में शिखाया गया है कि उ दूसरों के दर्मों की इज़त करो कि य ही नहीं हमारा नहीं PB कि यह अब उनको नहीं पता कौन कितनी साल की उमर में शादी कर रहा है किसकी कब शादी हो रही है लेकिन हमारे पैगंबर के बारे में इस तरीकी की बात करेंगे तो यह ठीक बात नहीं है मैंनी मुख्य मंत्री एकनाश हिंद्य जी ने भी इसको पर ध्यान देना चाहिए और मेरे नेता देविंद्र फंडी जी ने इसको ध्यान देना चाहिए देविंद्र जी आपको पुरा हिंदुस्तान की लोग हर कोई पसंद करता है आप महाराज्टा की शान हो हो हमारा आदर रिस्पेक्ट हो आपको लोग चाहते हैं आप जब करोना में बिमार हुए थे कई मुसल्मानों ने आपके लिए दुआ कि दरगाव पे चादर पेश की हाजी हली पे दुआएं की गई कि देविंद्र जी जल्दी ठीक हो जाएं और ऐसे लोग अपनी पार्टी का नाम खराब कि ऐसे लोगों बच्चुर बिठाइए इसके आगे समझाईए हम मस्जीदों में जा नहीं सकरें कि लोग हमारे तरफ गलब तरीकी से देख रहें कि देखो ये बीजेपी वाला आया और इसके पीछे बीजेपी वाला कोई कहता कि मस्जीदों में मालें हम मुसल्मानों ने पूरे हिंदुस्तान के अलपसंद क्यांग समाज के मुसल्मानों ने क्या करना चाहिए ये क्या साबित करना चाहरे मैं नितिश्राने से कहूंगा कि इस तरीकी की भाषा ना करो ऐसा ना हो कि और भी लोग इस तरीकी की भाषा करना शुरू करें आप जितने हैं उतने हैं आप जब बात करते हो तो ऐसा लगता कोई तीसरी चोती का बच्चा बात करना है माईक से तो छोटे दिखते हो आप, आप से बड़ा तो माईक दिखता है इसलिए मैं कहता हूँ आप मुली के बच्चे हो जिस तरीकी से मेरे आंदोलन है, जिस तरीकी से मेरा पॉलिटिकल करियर है अगर मैं उस भाषा में आ गया, तो आप कभी भी कोई स्टेज पर बोल नहीं पाऊंगे मैं तीस लाक खाटिक समाज का अद्धिक्षिन, औल इंडिया सुफी बोर्ड का अद्धिक्षिन हजारों पीर मेरे साथ में लाखों मुसल्मानों की दुआ है अगर इस तरीकी के भाषा करते रहो, रहेंगे तो बहुत सारी बाते हमको भी करना पड़ेगी आपकी शुरुवात कहां से हुई, आपके पिताजी की शुरुवात कहां से हुई इस सब बोलने मत अगाओ, इसलिए मैं कहता हूँ, कि इसके बाद बस आप इसके बाद नहीं बोलना, एक भी वर्ड हमारे पैगंबर की गुस्ताकी हम नहीं सेहेंगे मैं इस पार्टी में रहके काम कर रहा हूँ, हजारों लोगों को जोड़ रहा हूँ हजारों लोग मेरे साथ मुसल्बान जुड़े हुए, और उनका जवाब मेरे पास अगर इस तरीकी कहोगा, तो यह बात ठीक नहीं होगी, इसके बाद पैगंबर की शान में जरा भी गुस्ताकी नहीं चलेगी, कि मैं आपको सामने से बताने आया हूँ, आप कहते हैं, मैं आप गबर हूँ, गबर हूँ, आप गबर नी, गोबर हूँ, और गोबर ने गोबर जैसा रहना चाहिए, आप गू तो हो, पर गाय का गू बन जाओ भाई, कुत्ते का गू क्यू बन रहे हो, और बद्बू फेला रहे हो, इस सब ना करो, मैं एक पाल्टी का पदधिकारी नाते, आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ऐसा ना हो, कि और जबान निकले, और कोई बाते तैजीब के भार चले जाए, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, इसके बात बस हो गया, आपने हमारे कौम के खिलाब बहुत दिनों से बहुत सारी बाते की हम ने चूप रहे पर पेगंबर की गुस्ता की हम नहीं शाहेंगे, मैं माने नी मुख्यमंतर जी से कहूँगा, माने नी देवनर जी से कहूँगा, और मुंबई के अद्देख्ष मेरे दोस आशिश शेलार जी से कहूँगा, कि आप इसे समझाएए, लगाम लगाएए, नहीं, तो बहुत सा झाल